हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगी नेट का ब्लाउज की बैक डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए एंड बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे अपने ब्लाउज की साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे बेस को कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, नेक की जो विड्थ है वो मैंने रखा है सेवन इंच। ब्लाउज की टोटल लेंथ है थर्टीन इंच। हाफ इंच मैं एक्स्ट्रा रखी हूँ, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच है टोटल लेंथ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसी के साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने मेन फैब्रिक को भी कट कर लिया है। फ्रेंड्स, हमें बेस वाले फैब्रिक को एंड मेन फैब्रिक को दोनों को रख के हमें साथ में अटैच कर लेना है। फ्रेंड्स, अटैच हो जाने के बाद हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है चारों तरफ से। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे चारों तरफ से अटैच करके मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हम डबल फोल्ड में एक पेपर पेस्टिंग लेंगे। फ्रेंड्स, पेपर पेस्टिंग का लेंथ जो है वो हमें रखना है ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच, चौड़ाई रखनी है फाइव इंच। फ्रेंड्स, नेक की विड्थ रखनी है हमें फोर इंच। तो मैंने देखिए फोर इंच पे मैंने एक सीधी सी लाइन ड्रॉ की है पेपर पेस्टिंग पे। देन हम नेक की टोटल लेंथ रखेंगे इलेवन पॉइंट फाइव इंच। इसके बाद फ्रेंड्स हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। फ्रेंड्स, लाइन ड्रॉ हो जाने के बाद हमें कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। अब हमें फ्रेंड्स इसको बेस वाले फैब्रिक पे रख के आयरन कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आयरन कर लिया है। अब हमें फ्रेंड्स एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें स्टिच कर लेना है चारों तरफ से। तो देखिए फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने स्टिच कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें बीच से फोल्ड कर लेना है एंड then हम बीच में हल्का सा कट लगाएंगे। फ्रेंड्स, अब हमें ब्लाउज के फैब्रिक को राइट साइड पे रखना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें बेस वाले फैब्रिक को बीच में रखना है। रख लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसको चारों तरफ से पिन अप कर लेना है। पिन अप कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें पेपर पेस्टिंग के पास पास चारों तरफ सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। अब हमें फ्रेंड्स एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, दोनों कॉर्नर पे हमें कट लगा लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें इसको बैक साइड में पलट देना है।
पलट लेने के बाद फ्रेंड्स हमें बैक साइड में एक रफ सिलाई लगानी है। इसके बाद हम पेपर लेंगे तो पेपर हम चारों तरफ से वन इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। अब हमें फ्रेंड्स इस पेपर पे नेट को रख के अटैच कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, नेट को मैंने पेपर पे चारों तरफ से अटैच कर लिया है। फ्रेंड्स, बीच से फोल्ड करके हमें बीच में एक मार्किंग कर लेनी है। मार्किंग कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेट का एक कपड़ा ले लेना है जिसकी विड्थ है सिक्स इंच एंड लेंथ रखना है ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच। अब हमें फ्रेंड्स इसको बीच से फोल्ड करना है। बीच से फोल्ड करने के बाद हम एक और फोल्ड लगाएंगे, उसके ऊपर से एक और फोल्ड लगाएंगे, उसके बाद हम आयरन कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स जहाँ पे बीच में हमने मार्किंग की है वहाँ पे रख के हमें बीच में इसको अटैच कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक साइड से सिलाई लगा लिया है। ऐसे ही हमें दूसरे वाले साइड से भी सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, दूसरे वाले साइड से भी मैंने सिलाई लगा लिया है। अब हमें फ्रेंड्स नेक के बीच में इसको रखना है अच्छे से। रख लेने के बाद हम ऊपर से एट इंच पे नेक की विड्थ रखेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमें चारों तरफ से पिन अप कर लेना है। पिन अप हो जाने के बाद फ्रेंड्स हमें किनारे किनारे सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें बैक साइड से पेपर को निकाल लेना है। पेपर निकल जाने के बाद फ्रेंड्स हमने जो रफ सिलाई की थी उसको हमें निकाल के एक्स्ट्रा जो नेट का फैब्रिक है उसे हमें अंदर के साइड में फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीनों साइड से स्टिच कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हम बोट नेक की शेप देंगे। तो बोट नेक की शेप के लिए हम ढाई इंच पे मार्क करेंगे। अब फ्रेंड्स हम बोट नेक की मार्किंग करेंगे। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है।
इसके बाद फ्रेंड्स हमें टू इंच का एक फैब्रिक लेना है। तो फैब्रिक को हम डबल फोल्ड करेंगे राइट साइड पे और फोल्ड करते हुए हम ब्लाउज को रॉन्ग साइड पे रखेंगे। देन हम फैब्रिक को नेक पे रख के स्टिच करेंगे। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमें ब्लाउज को राइट साइड पर रखना है और नेक का जो फैब्रिक है उसको हमें फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ऐसे ही फ्रेंड्स हमें चारों तरफ स्टिच कर लेना है। स्टिच हो जाने के बाद फ्रेंड्स हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो हम नेक के दोनों साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स बटन लगाना है। तो बटन मैंने फैब्रिक का बनाया हुआ है, तो मैंने पांच बटन बना रखे हैं। बटन को हम फ्रेंड्स 1.5 इंच का गैप रख के रखेंगे। बटन को रख लेने के बाद फ्रेंड्स हम सुई की हेल्प से टक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स सारे बटन को हमें टक कर लेना है एक एक करके। तो देखिए मैंने यहाँ पे टक कर लिया है। फ्रेंड्स ब्लाउज का जो बैक नेक है वो बन के तैयार हो गया है। Thank you for watching my video. Please like and subscribe my channel. Thank you guys, thank you so much.